नमस्कार दोस्तों, वैष्णवी ऑर्गेनिक डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज मैं पशुपालन कैलेंडर में अगस्त और सितंबर माह का पशुपालन हेतु कुछ आवश्यक सुझाव या जानकारी देना चाहता हूँ। पशुओं को अत्यधिक तापमान व तेज धूप से बचने के लिए उपाय करें। अगस्त माह में खुरपका मुहपका रोग, गलघोटू रोग, लंगड़ी बुखार, एन्टेरोटौक्सेमिया रोग के टीके यदि नहीं लगाए गए हैं तो अवश्य लगवा दें। पशुओं में खुरहा मुहपका रोग से ग्रसित होने पर रोगग्रस्त पशुओं को अलग रखें एवं ग्रसित पशुओं को खान पान की व्यवस्था भी अलग से करें। खुरपका मुहपका रोग से ग्रस्त पशुओं के पशु दूध को उसके बछड़ों को न पीने दें। ऐसा करने से बछड़े संक्रमित होने से बचेंगे एवं स्वस्थ रहेंगे। रोगग्रस्त पशुओं के मुँह, खुर व थनों के छालों को लाल दवा पोटेशियम परमैंगनेट का एक परसेंट घोल बनाकर धोएँ। गलघोटू एवं जहरबाद रोग के लक्षण दिखते ही तुरंत पशु चिकित्सक से संपर्क करें। इस माह में पशुओं में गलघोटू एवं लंगड़ी ज्वार रोग की संभावना बनी रहती है, अतः रोग के लक्षण दिखते ही पशु चिकित्सक से तुरंत संपर्क करें। पशुओं को कृमिनाशक की दवा चिकित्सक परामर्श के बाद निश्चित रूप से दें। पशुओं को बाह्य परजीवी हो जाने पर पशु चिकित्सक की सलाह लेकर बाह्य परजीवी की दवा का उपयोग करें। बरसात के मौसम में पशु घर अपने घरों को साफ सुथरा एवं स्वच्छ रखें। यदि आपके पशु में खुरपका मुहपका रोग का प्रकोप है तो इसे स्वस्थ पशुओं से अलग रखें। यदि आसपास में पशुओं से यह रोग फैल रहा है तो उन पशुओं का सीधा संपर्क रोगी पशुओं से नहीं होने दें। पशुओं को स्वस्थ रहने के लिए खनिज मिश्रण 30 से 50 ग्राम प्रतिदिन दें, जिससे पशुओं में दूध उत्पादन एवं शारीरिक तंदुरुस्ती भी बनी रहती है। दोस्तों, सितंबर माह में जो है जानकारी वो वातावरण के तापमान के उतार चढ़ाव के दुष्प्रभाव दुष्प्रभाव से बचने, पशुओं को बचाने के उपायों पर ध्यान दें। ऐसे समय में पशुओं को दिन में के समय धूप से बचाना तथा पीने के पानी की समुचित व्यवस्था करें। रात के समय ठंड से बचाने के लिए छप्पर इत्यादि के नीचे पशुओं को बाँध कर रखें।
अच्छा मानसून होने पर पशुशाला में जल भराव समस्या, आर्द्रता जनित रोगों के संक्रमण की प्रबलता संभावना बनी रहती है, अतः वर्ष वर्षा जल निकासी का समुचित प्रबंधन करें। पशुओं को यथासंभव सूखे व सूखे ऊँचे स्थान पर रखें। चारागाह बाड़े की साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें। समय समय पर फर्श व दीवारें पर चूने के घोल का छिड़काव करें। रक्त परजीवी जैसे रोग थाइलेरेसिया, ट्रिपैनोसोमा, बबेसिया इत्यादि वर्षा काल में जन्म लेते हैं तथा मच्छर, कीट व चीचड़ इत्यादि के द्वारा फैलते हैं। अतः बाड़े के आसपास गंदा पानी एवं गंदगी एकत्रित न होने दें। परजीवी दवा घोल अवश्य पिलाएँ। परजीवी दवा को हर बार बदल बदल कर उपयोग में लावें, अन्यथा नज़दीकी पशु चिकित्सालय में जाकर के गोबर जांच अवश्य करवाएँ। विशेष रूप से मेमनों को एन्टेरोटौक्सेमिया रोग का टीका लगवाएँ। गर्मी व नमी जनित रोगों में मुख्य रूप से कोलीबैसिलोसिस, साल्मोनेलोसिस, कवक फफूंदी जनित होते हैं, रोग होते हैं। इसके अतिरिक्त गलघोटू, लंगड़ी बुखार, बीक्यू के फैलने की संभावना भी अत्यधिक रहती है। अतः समय रहते इनके टीके पशुओं में अवश्य लगवा लें अथवा रोग होने पर पशु चिकित्सक से तुरंत संपर्क करें। हरे चारे की अधिक उपलब्धता के कारण पशुओं में हरे चारे के अधिक सेवन से संबंधित समस्याओं से बचने के लिए पशुओं को बार बार खुले में चरने के लिए नहीं भेजें, इससे संक्रमण होने की संभावना बढ़ती है। इसलिए हरे चारे दाने के साथ लवण मिश्रण दें। चारे के संग्रहालय पर विशेष ध्यान दें। नमी के कारण कई फफूंद जनित रोग के संक्रमण का खतरा रहता है। हरे चारे से साइलेज बनाएँ, अन्यथा हरे चारे के साथ सूखे चारे को मिलाकर खिलाएँ मिलाकर खिलाएँ, क्योंकि हरे चारे के अधिक सेवन से पशुओं में दस्त की समस्या बनी रहती है। तो दोस्तों, सितंबर माह में बरसीम लूसर्न की बुआई भी कर सकते हैं। Thank you, धन्यवाद। Vaishnavi organic dairy farm.